Meiji.
दूध एक मुकम्मल तरीन ग़िज़ा है। ये फार्म meiji के बेशतर फार्म्स में से एक है जहां हमारी प्रोडक्ट्स के लिए दूध इकट्ठा किया जाता है। मार्गरेट और उनके शौहर अर्नेस्ट इस फार्म के मालिक हैं।
मैं मार्गरेट हूँ। मैं अपने शौहर अर्नेस्ट के साथ अपने जानवरों की सेहत, खुराक और सफाई का ख्याल अपने बच्चों की तरह रखती हूँ। ट्रैकिंग के लिए हमारे पास हर गाय का बाकायदा रिकॉर्ड बरकरार है। हम ये रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए पहले नोटबुक्स का इस्तेमाल करते थे और अब पिछले पंद्रह सालों से रोज़ाना इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर रहे हैं। जब भी कोई गाय बछड़ा देती है, उसकी तमाम तर तफसीलात इस सॉफ्टवेयर में दर्ज कर ली जाती हैं, जैसा कि उसका साइज़, उसका वज़न और जिन्स रिकॉर्ड किया जाता है।
मिल्क एक्सट्रैक्शन के लिए जानवरों को शेड में ले जाया जाता है और मिल्क एक्सट्रैक्ट करने से पहले सफाई का खास ख्याल रखा जाता है। बकिया सारा मरहला ऑटोमेटेड है जो महफूज, मुअस्सर और आसान है। गाय से दूध बगैर हाथ लगाए खुदकार आलात की मदद से निकलता है और साइलोस में जमा होता रहता है, जहां पर उसकी जांच पड़ताल होती है। साइलोस दूध को पांच डिग्री के आइडियल दर्जा हरारत पर महफूज रखते हैं।
मैं अर्नेस्ट हूँ। मैं इस फार्म को अपनी वाइफ मार्गरेट के साथ मिलकर देखता हूँ। हमारे पास अस्सी हेक्टेयर की ज़मीन है जो कि पूरी की पूरी फार्म पर मुश्तमिल है। ये खेत तकरीबन पाँच साल पहले बनाए गए थे जो कि छह सौ पचास मीटर लंबे हैं। हम यहाँ और भी चीज़ें साथ साथ उगाते हैं। अगले साल जौ की फसल तैयार हो जाएगी। सर्दियों में जौ मवेशियों की ग़िज़ा का हिस्सा है। हम अपने मवेशियों को खिलाने का इंतज़ाम खुद ही करते हैं। गाय के छोटे बच्चों को खाना अलग खिलाया जाता है और बड़े होने तक इनसे दूध नहीं निकाला जाता।
तमाम जानवरों से निकाला गया दूध स्पेशलाइज्ड टैंकर्स में जमा किया जाता है। इससे कबल दूध का सैंपल निकाला जाता है ताकि स्टोर किए गए दूध को क्वालिटी स्टैंडर्ड पर परखा जा सके। स्पेशलाइज्ड टैंकर्स में फार्म से दूध जमा करने के बाद इसको प्लांट मुंतकिल किया जाता है।
ये वो प्लांट है जहां meiji की प्रोडक्ट्स तैयार की जाती हैं। प्लांट में कुदरती तवानाई बनाने के लिए ऑर्गेनिक रेजिड्यू का इस्तेमाल किया जाता है। अब फार्म से हासिल करदा दूध प्लांट पहुंच गया है। दूध को एक बार फिर ताजगी और मयार के मुआयने के लिए भेजा जाता है। यहाँ दूध की क्वालिटी को परखने के लिए मुख्तलिफ टेस्ट किए जाते हैं। इन क्वालिटी टेस्ट के जरिए दूध की खुशबू, जायका, पी एच और दीगर चीज़ों को जांचा जाता है और यकीनी बनाया जाता है कि हासिल करदा दूध किसी भी हार्मोन्स, एंटीबायोटिक्स और मिलावट से पाक हो। दूध के असली जायके और खुशबू को मालूम करने के लिए दूध को माइक्रोवेव ओवन में गर्म किया जाता है। जब ये दूध हमारे इंस्पेक्शन के तमाम स्टैंडर्ड्स पर पूरा उतरता है तो इसका प्लांट में मुंतकली का मरहला शुरू किया जाता है। प्लांट के स्टोरेज साइलोस में दूध को जमा किया जाता है। दूध के दर्जा हरारत को मॉनिटर करते हुए इसे पाँच डिग्री सेंटीग्रेड पर रखा जाता है और ये दूध चौबीस घंटे के अंदर अंदर इस्तेमाल कर लिया जाता है। अब दूध को बयासी डिग्री से ज़ायद के दर्जे हरारत पर पैस्चराइज किया जाता है ताकि मुमकिना बैक्टीरिया का खात्मा किया जा सके। ये रॉ मटेरियल स्टोरेज है। meiji प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल होने वाले तमाम अज्जा यहाँ स्टोर किए जाते हैं। ड्राई ब्लेंडिंग और वेट मिक्सिंग के दौरान इनको दूध में शामिल किया जाता है। वेट मिक्सिंग प्रोसेस के दौरान दूध में मिनरल्स, वेजिटेबल ऑयल और दीगर अज्जा को आहिस्ता आहिस्ता शामिल किया जाता है ताकि ये दूध में मुनासिब और सही मिकदार में शामिल हो जाए। यहाँ पर खुश्क अज्जा जैसे कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स शामिल किए जाते हैं। वेट मिक्सिंग के बाद दूध को एक बड़े वसी स्प्रे ड्राइंग प्रोसेस से गुजारा जाता है, जिसमें हॉट एयर ड्राइंग और सीविंग का अमल शामिल है, जो कि पाउडर में मौजूद किसी भी किस्म की दूध की गुठलियों को निकाल देता है। दूध अब पाउडर की फॉर्म में आ गया है। इन प्रोसेस क्वालिटी कंट्रोल के जरिए क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट्स को जांचा जाता है। अब पाउडर के सैंपल को देखा जाता है ताकि इस बात की यकीन दहानी कर ली जाए कि बनाया गया पाउडर स्कूप साइज के लिए मुनासिब है। क्वालिटी बरकरार रखने के लिए हर सैंपल को रिकॉर्ड किया जाता है और मखसूस स्टैंडर्ड के मुताबिक परखा जाता है। क्वालिटी कंट्रोल के मराहिल से गुजरने के बाद पाउडर अब ड्राई ब्लेंडिंग के लिए तैयार है। ड्राई ब्लेंडिंग के प्रोसेस में खुश्क अज्जा को पाउडर में सही मिकदार में मिलाकर मिक्सिंग के लिए रख दिया जाता है। मिक्सिंग का अमल होने के बाद पाउडर को खाली कंटेनर में रख दिया जाता है।
पैकेजिंग डिपार्टमेंट जाने तक कंटेनर्स को टैग करके स्टोर कर दिया जाता है। पैकेजिंग एक पेचीदा अमल है जिसमें महारत और एक्यूरेसी की ज़रूरत होती है। इस बात की भी यकीन दहानी की जाती है कि टिन पर मौजूद डिज़ाइन दुरुस्त, असल और मंजूर शुदा हो, जिसके लिए विजन सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है। टिन पर मौजूद प्रिंट को देख लेने के बाद खाली टिन को पैकेजिंग लाइन भेज दिया जाता है। स्कूप डालने के बाद हर टिन में पाउडर की बिल्कुल बराबर मिकदार डाली जाती है। हर टिन में ऑक्सीजन को कम से कम सतह पर रखा जाता है, जिसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन भर दी जाती है ताकि दूध की ताजगी और शेल्फ लाइफ को महफूज किया जा सके। फिर टिन को सील किया जाता है, जिसके बाद इन पर एक्सपायरी डेट, मैन्युफैक्चरिंग डेट और बैच नंबर प्रिंट किया जाता है। हर टिन पर meiji के एम्बोज्ड लोगो वाला ढक्कन लगाया जाता है। फिलिंग और पैकेजिंग का ये सारा प्रोसेस एक हाईली रिस्ट्रिक्टेड एरिया में किया जाता है, जहां किसी का भी जाना ममनू है। तमाम प्रोसेस को हर कदम पर फोटो सेंसर्स के जरिए स्कैन किया जाता है। फिर इन टिन्स को कार्टन्स में पैक किया जाता है। पैक करने के बाद वजन किया जाता है। ये पूरा प्रोसेस एडवांस रोबोटिक्स के जरिए किया जाता है। फिर श्रिंक रैप कर दिया जाता है। अब पैक शुदा कार्टन को meiji के वेयरहाउस पर स्पेशलाइज्ड गाड़ियों के जरिए भेजा जाता है। ये वेयरहाउस meiji के प्रोडक्ट्स को रखने के लिए हर तरह की सहूलत से लैस होते हैं। ये इंतहाई कुशादा, हाइजीनिक और टेम्परेचर कंट्रोल्ड होते हैं। अब हम आपको एक एक्सपेरिमेंट के जरिए दिखाते हैं कि meiji के ग्रैन्युलेटेड पाउडर्ड प्रोडक्ट्स कैसे आम पाउडर प्रोडक्ट से बेहतर हैं। सॉल्युबिलिटी टेस्ट के जरिए meiji की ग्रैन्युलेटेड प्रोडक्ट्स के हल होने की सलाहियत का एक आम हरीफ पाउडर के साथ मुआजना किया जा रहा है। तमाम पाउडर्स की यकसा मिकदार इक्वल कंडीशन में ली गई है। अब ये टेस्ट शुरू किया जा रहा है। देखा जा सकता है meiji प्रोडक्ट यके बाद दीगरे बआसानी हल हो गए हैं और non granulated product Meiji product के करीब भी नहीं आ सकी।
अब बॉटल टेस्ट है। ये टेस्ट इस बात की यकीन दहानी करवाता है कि Meiji प्रोडक्ट्स को कैसे एक माँ बआसानी तैयार कर सकती है। रिजल्ट से वाज़ेह है कि Meiji प्रोडक्ट बआसानी हल हो गया है और कोई भी रेजिड्यू बाकी नहीं है। तस्दीक शुदा हलाल सर्टिफिकेशन के साथ साथ Meiji F S S C twenty two thousand certification भी हासिल कर चुका है, जो quality के मेयार को जांचने के लिए सबसे जदीद तरीन निज़ाम है। ये quality सर्टिफिकेशन Meiji की काविशों में संगे मील की हैसियत रखता है, जो इस बात की ज़मानत है कि Meiji अपने प्रोडक्ट्स के ज़रिए माओं और बच्चों की सेहत, रोज़मर्रा ज़िंदगी और मुस्तकबिल को रोशन बना रहा है। Meiji पर एतबार करने का शुक्रिया। Enjoy living healthily ever after, as a healthy baby is a Meiji baby.